और ये मैंने अभी चड़ाए ये जे डबली मैंस दो हजार तेरा का पेपर मैं सॉल कर रहा हूँ आप देखेगा और इसका हैंडिटन सॉल्यूशन मेरी वेबसाइट टेकोक्लासेस.com पर भी चड़ा दिया है और फेस्बुक पर मेरे एकाउंट सुहा कारिया पर भी आपको मिल जाएगा बाकी वीडियो आप यहाँ देखें इसमें मेरे पास बुकलेट नमबर आर है इसमें पहला कोश्चन दिया है equation x square plus 2x plus 3 is equal to 0 के दो roots alpha बीटा में से एक root ax square plus bx plus c is equal to 0 के साथ common है तो अपन assume कर सकते हैं कि एक root alpha है और दूसरा बीटा है फर्स्ट equation का और second के लिए alpha और gamma alpha question बोल रहा है कि common है मगर ध्यान से देखिए इसका discriminant विविक्त कर b square minus 4ac की value आप check करेंगे तो पता चलेगा कि ये negative आ रही है negative आ रही है इसका मतलब roots imaginary है और जब भी इस तरीके का case बनता है तो roots इस form में होते हैं कि p plus iota q and p minus iota q और इस वज़े से यदि एक root common हो रहा है तो मजबूरी में दूसरे root को भी common होना पड़ेगा इसलिए आप concept लगा सकते हैं कि both roots are common that's why इस equation को अपन अब लिख सकते हैं कि a upon 1 will be equal to b upon 2 will be equal to c upon 3 that's why हमारा answer बनता है कि a is to b is to c will be equal to 1 is to 2 is to 3 इस set का option number 2 मेरी तरफ से आपको answer